Welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला makeup look जो कि स्पेशली होली के लिए है। तो फ्रेंड्स इस लुक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपके कुछ सवालों का जवाब दे दूँ जो कि आपके माइंड में आ रहे होंगे कि होली है तो हमें मेकअप की क्या ज़रूरत। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप पार्टी में जा रहे हो, होली पार्टी में जा रहे हो तो मेकअप इज़ मस्ट. और दूसरी बात यह है कि जो भी मैंने ये मेकअप लगा रखा है ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल एंड waterproof है, तो इसमें आप पूरा बाल्टी भर पानी से भी नहा लेंगे तब भी ये नहीं निकलने वाला। तीसरी बात यह है कि इसमें मैंने स्किन को बहुत ज़्यादा ध्यान पे रखते हुए ये वाला makeup look क्रिएट किया रखा है, क्योंकि मेन बात यह है कि उस टाइम पे जो कलर्स होते हैं वो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा डैमेज, बहुत ज़्यादा रफ कर चुके होते हैं, तो उस टाइम पे आपको मॉइस्चराइजर की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है। तो इसलिए मैंने इस वाले मेकअप में बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइजर एंड प्राइमर यूज कर रखा है, ताकि जो भी केमिकल्स है वो सिर्फ ऊपर की लेयर में रहे, आपके अंदर तक डीप ना हो, पेनिट्रेट ना करे स्किन के। और तीसरी बात फ्रेंड्स ये है कि मैंने अपने हेयर स्टाइल को रख रखा है बन, क्योंकि इसके दो रीजन है। फर्स्ट रीजन ये है कि अगर मैं अपने बालों को खुला रख दूंगी तो नॉर्मली अगर हम खुला रख के चलेंगे तो हमारे जितने भी कलर्स होंगे वो बालों के लिए ज्यादा एक्सपोज होंगे, तो उससे बाल ज्यादा डैमेज हो सकते हैं। तो आप इस तरीके से बंद को करेंगे तो इसमें कम कलर्स एक्सपोज होंगे। और तीसरी बात यह है कि इसमें आप ऑयल, मैंने ऑयल लगा रखा है थोड़ा बहुत, तो ऑयल से क्या होगा कि हमारे जो कलर्स है वो सिर्फ ऊपर ही ऊपर रहेंगे, तो जब आप वॉश करेंगे तो आप आराम से कलर्स को निकाल पाएंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मेकअप के साथ साथ मैंने इतनी सारी बातों का ध्यान रखा है, तभी मैंने ये वाला लुक क्रिएट कर रखा है। तो फ्रेंड्स अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस लुक को जानने के लिए तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, please please please, and hit the like button also, and you can just follow me on Roposo. So yeah friends, without wasting too much time, let's get started with the video.
तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं मॉइस्चराइजर के लिए ले रही हूँ ओले का मॉइस्चराइजिंग क्रीम, और आजकल ये मेरा फेवरेट बना हुआ है, that's why I am just using this. अगर आपके पास मॉइस्चराइजर नहीं है, आप फेशियल ऑयल यूज़ कर रहे हैं आजकल, तो आप फेशियल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अच्छे से कर लेना है मसाज फेस में, तो ताकि हमें मेन फोकस ये है कि बैरियर क्रिएट करना है कलर्स और फेस के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट पे। So that's why I am just using this. उसके बाद फ्रेंड्स प्राइमर के लिए ले रही हूँ मैं एलोवेरा जेल, आप सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर भी ले सकते हैं। तो एलोवेरा जेल को मैंने अच्छे से अपने टी जोन एरिया में सबसे पहले लगा लूँगी, ताकि वहाँ मेरे थोड़े से पोर्स हैं तो ओपन हो जाते हैं, तो कलर्स उसके अंदर पेनिट्रेट ना हो, डीप घुसे ना, तो मैं उसके लिए वहाँ लगाऊंगी सबसे पहले। उसके बाद पूरा ऑल ओवर फेस में स्प्रेड अप कर लूँगी अच्छे से। नेक को भी आपको साथ ही साथ लेके चलना है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं ले रही हूँ ब्लू हेवन का एक्सप्रेशन पैन केक, और फाउंडेशन आज कुछ नहीं ले रही, सिर्फ ये पैन केक ले रही हूँ क्योंकि waterproof पैन केक है। तो मैंने ऑलरेडी आपको बता चुका है कि ये waterproof होता है तो आपका जल्दी निकलेगा नहीं, चाहे आप कितना भी बाल्टी भर पानी से नहा ले। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इससे अच्छे से आपको करना है मसाज, और आप देख सकते हैं मेरा एक पिंपल आ चुका है।
या अनफॉर्चुनेटली <laughs> तो आपको ऐसे करके लगा लेना है पैनकेक को पूरा। आप ओलिविया का पैनकेक भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास यहाँ पे है ब्लू हेवन का तो I am just using that one only उसमें मेरा शेड है गोल्ड हनी सिक्सटी सिक्स और ये बहुत ज़्यादा अच्छा पैनकेक है। समर्स के लिए परफेक्ट है, होली मेकअप के लिए भी परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स I will prefer कि आप इसे पक्का लें अगर आप चाहते हैं तो। उसके बाद फ्रेंड्स आप, मैं अपने आईलिड में भी लगा लूँगी थोड़ा सा ताकि वहाँ थोड़ी सी डार्कनेस है वो हाइड हो जाए, क्योंकि मैं कंसीलर वंसीलर कुछ यूज़ नहीं करने वाली और नेक में भी इसे स्प्रेड अप कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं, और इसे सबसे बड़ी बात होती है कि इसे कॉम्पैक्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, टचअप की कोई ज़रूरत नहीं है, बस जैसा है वैसा सूख जाता है तो एकदम परफेक्ट बेस आपका फ्लॉलेस बेस क्रिएट हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मेरे को थोड़ी मेहनत करनी पड़ी अंडर आई एरिया में, क्योंकि उसे थोड़ा सा मेरे आई बैग्स और डार्क सर्कल्स उनको हाइड अप करने के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आईब्रो फिल कर लूँगी एसएफआ कलर का आई शेडो पैलेट से, और थोड़ा सा नॉर्मल, क्योंकि आईब्रो फिल करके ही थोड़ा फेस ना लिफ्ट अप हो जाता है, अगर वैसा ब्लैंक ब्लैंक लगने लगता है तो it's totally depend on you. आप जेल आईलाइनर से भी फिलअप कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा प्रेफर पाउडर से करती हूँ। लाइक मेरे को पाउडर ज़्यादा अच्छा लगता है फिलअप करने के लिए रेदर देन पेंसिल और जेल आईलाइनर से। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से फिलअप कर लिया अपने ब्राउज को। तो फ्रेंड्स आज मैं कोई आई शेडो नहीं लगाऊंगी, simple नॉर्मल मेकअप है वो, लेकिन वो मेकअप भी ग्लैम अप लगेगा, that's why I am just saying this. उसके बाद फ्रेंड्स पूरी से एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को ब्लेंड अप कर लूँगी और ऑल ओवर में ब्राउज में स्प्रेड अप कर लूँगी ताकि इवन लगे। उसके बाद फ्रेंड्स ब्लश के लिए ले रही हूँ मैं ब्लू हेवन का ब्लश, और ये 502 है इसमें शेड, और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक हाइलाइटर की तरह भी काम करेगा और ब्लश की तरह भी। तो देख सकते हैं बहुत ही सटल ग्लो भी दे देगा आपके फेस को। तो देख सकते हैं कि ये एकदम तरीके मतलब दोनों काम करेगा, तीनों काम करेगा, सॉरी ब्लश, ब्रॉन्जर, हाइलाइटर तीनों। तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कॉन्टोरिंग वॉन्टोरिंग करने की, और ये waterproof भी है तो बहुत ही बढ़िया है ये वाला। तो आप ऐसे फंक्शंस में ये वाला प्रीफर कर सकते हैं, और तो आप चाहे तो इसे आई शेडो की तरह लगा सकते हैं, it's totally depend on you. उसके बाद फ्रेंड्स म्यूजिक फ्लावर का जेल आईलाइनर ले रही हूँ, और इसमें मेरा जो मैं ब्लैक कलर है उससे मैं कर लूँगी विंग। थोड़ा सा मेहनत लगेगी तो मैं अपने आईज़ को थोड़ा स्ट्रेचअप कर रही हूँ ताकि वहाँ से जो आईलाइनर है वो अच्छे से लगे। तो आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छी टेक्निक है। आप मैं मतलब जब मैं स्टार्टिंग में बिगनर्स थी तो मैं ऐसी ही करती थी, और विंग्ड अगर आप बनाना चाहते हैं, मैं थोड़ा सा विंग्ड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स एक्सेस आपको वो कर लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने अपना विंग्ड आईलाइनर बना चुका है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ले रही हूँ मैक का काजल, और अपने वाटर लाइन में इसे कर लूँगी थोड़ा सा अच्छे से, क्योंकि मैं अपने आईज़ में फोकस करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं कोई आई शेडो नहीं लगा रही हूँ, that's why. तो आप देख सकते हैं इससे आईज एकदम फोकस होने लगती है, that's why I am just using this technique. तो आप देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ब्राउन कलर लूँगी म्यूजिक फ्लावर का ही सेम, और क्या करूँगी कि इसे थोड़ा सा ना ये काजल स्मच प्रूफ हो जाता है। स्मच प्रूफ है, नहीं है ये। <laughs> मैं क्या बोल रही हूँ स्मच प्रूफ नहीं है। तो ये क्या करूँगी कि मैं अपना जो ब्राउन जेल आईलाइनर है, उसे अपने वाटर लाइन में लगा लूँगी अच्छे से, ना कि बाहर की तरफ़। आप प्रिकॉशन लीजिए प्लीज़ अंदर मत डालिएगा और अच्छे से कर लूँगी। उसके बाद फ्रेंड्स लिपस्टिक I am just taking ADS की लिपस्टिक और इसमें मेरा शेड है ट्वेंटी टू ये बहुत ही अच्छी मरून प्लम शेड है इसमें तो मैं इसी को यूज़ कर रही हूँ और ये मैट है ग्लॉसी नहीं है तो बहुत ज़्यादा अच्छे लॉन्ग लास्टिंग भी है क्योंकि मैं अपना जो मेरा मेकअप है वो एकदम simple है। दैट्स वाई मैं लिपस्टिक को थोड़ा बोल्ड कर रही हूँ ताकि एकदम परफेक्ट लगे। तो आप देख सकते हैं कितना सही लुक आ रहा है।
Final makeup look I hope you are loving it क्योंकि मैंने अपने पूरे हेयर स्टाइल को इस तरीके से बन में कर चुका है और थोड़े से मैंने फ्रिंजेस निकाल चुके हैं, आप देख सकते हैं। और मैंने नॉर्मल एक ज्वेलरी के लिए इयरिंग्स पहन रखा है दैट्स इट और बिंदी से इस लुक को कंप्लीट कर रखा है और उससे ज़्यादा मैंने कुछ नहीं कर रखा है। तो आई होप कि फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा hit the like button also और मैं अभी बहुत जल्दी गिव अवे करने वाली हूँ तो प्लीज़ मेरे चैनल पर ज़रूर से कनेक्ट रहिएगा ताकि आपको पता चलते रहे कि मैं गिव अवे में क्या क्या करने वाली हूँ। So yeah friends I will meet you in the next video so till then bye bye.